जय हिंद एवरीवन। सारे बच्चों का एक बहुत ही बड़ा सवाल, सर कॉम्प्रहेंशन सॉल्व करते हैं तो समझ में नहीं आता है, आंसर ज़्यादा से ज़्यादा गलत हो जाते हैं। भाई देखो, मैं तो बहुत पहले से बताता आ रहा हूँ कि comprehension is based on only practice. Comprehension एक दो चार सॉल्व करने से कॉम्प्रहेंशन की अंडरस्टैंडिंग आपको आपके अंदर डेवलप नहीं होगी। मैं कॉम्प्रहेंशन चाहे जितना पढ़ा दूंगा, जब तक आप खुद से नहीं पढ़िएगा तब से आप तब तक आप कॉम्प्रहेंशन का आंसर सही नहीं कर पाइएगा। भाई कॉम्प्रहेंशन मैं कहता हूँ कि एक कॉम्प्रहेंशन उठाइए, उसको तीन से चार बार पढ़िए, ज़्यादा नहीं पच्चीस कॉम्प्रहेंशन ले लीजिए कहीं से बढ़िया बढ़िया, और उसी को पाँच पाँच छः छः दस दस बार पढ़ा लीजिए आप। उसके बाद जब छब्बीसवां आप करेंगे तो नाइन्टी परसेंट आपका क्वेश्चन का आंसर सही हो जाएगा। अंडरस्टैंडिंग आपको डेवलप करना होता है। अच्छा, कॉम्प्रहेंशन को मैंने कहा कि पहली बात तो अगर आपका ये इनिशियल स्टेज है, आपका ये शुरुआती दौर है, कॉम्प्रहेंशन आप नहीं पढ़े, अंडरस्टैंडिंग आपकी बहुत कमज़ोर है, तो रीडिंग करें भाई, कॉम्प्रहेंशन ही पढ़ें आप। न्यूज़पेपर पढ़ें तो और अच्छी बात है, कॉम्प्रहेंशन ही पढ़ें मैं कह रहा हूँ। अब देखिए, कॉम्प्रहेंशन को सॉल्व करने का तरीका होता है कि फर्स्ट रीड द क्वेश्चंस। सबसे पहले हम कॉम्प्रहेंशन के क्वेश्चन को रीड करते हैं, आफ्टर दैट उसके बाद में फिर passage पढ़ते हैं, फिर क्वेश्चन पर जाते हैं। ये सही तरीका माना जाता है। चलिए हम आज आपको बताते हैं कि हाउ टू सॉल्व कॉम्प्रिहेंशन। चलिए भाई, क्वेश्चन क्या है आपका? क्वेश्चन है कि if the supply of oxygen is cut off the brain cell survive. अगर ऑक्सीजन की सप्लाई को रोक दिया जाए तो ब्रेन की जो सेल्स हैं कितनी देर तक जीवित रह सकती हैं। देखो, बहुत नॉर्मल passage इसलिए लाया हूँ कि पहले समझाने के लिए नॉर्मल ही समझाया जाता है, फिर इसके बाद में मॉडरेट, फिर उसके बाद में टफ। अगर हम पहले टफ ले आएंगे तो आपको दिक्कत होगी, इसलिए मैं सबसे ईजीएस्ट वन, जिसको हम बोलते हैं इजी, जस्ट आफ्टर दैट बताऊंगा, फिर मॉडरेट, उसके बाद में लेकर आऊँगा हार्ड। कह रहा है कि अगर ऑक्सीजन की सप्लाई को रोक दिया जाए तो ब्रेन की सेल्स कितनी देर तक सर्वाइव कर सकती हैं। अब दिमाग में रखिएगा, क्वेश्चन है कि अगर ऑक्सीजन की सप्लाई रोक दी जाए तो ब्रेन की सेल्स कितनी देर तक जीवित रह पाएंगी, पहला क्वेश्चन है। दूसरा है heart sends oxygen rich blood, heart जो है ऑक्सीजन से भरपूर ब्लड को भेजता है कहाँ कहाँ पर, ये दूसरा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, doctor John Gibbon of USA developed an artificial heart in. Doctor John Gibbon ने, जो कि यूएसए के डॉक्टर थे, उन्होंने आर्टिफिशियल हार्ट डेवलप किया था किस सन में, दूसरा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है हार्ट डिजीजेज अकर फ्रॉम, हृदय की बीमारियां किस कारण से होती हैं। और लास्ट क्वेश्चन आपके, all the body cells need a constant supply of, शरीर के जितनी भी कोशिकाएं यानी सेल्स हैं उनको लगातार किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, ये था आपका क्वेश्चन। अब देखिए हम तेज़ी से passage पढ़ते हैं, क्वेश्चन को अपने दिमाग में रखिएगा।
बहुत fast. Heart is one of the most vital components of the human body. मानव शरीर के महत्वपूर्ण अंगों में से एक है आपका heart. The heart of the human body has the continuous job to keep oxygen rich blood flowing through the body. बता रहे हैं कि हार्ट का जो काम होता है वो ह्यूमन बॉडी में लगातार ये ऑक्सीजन से भरपूर ब्लड को पूरे शरीर में फ्लो करता रहता है, यानी कि भेजता रहता है। काम है इसका, काम पूछा गया है। इसका काम क्या है? ऑक्सीजन से भरपूर ब्लड को पूरे शरीर में भेजना। All the body cells, body की सारी जो कोशिकाएं या सेल्स हैं, need a constant supply of oxygen. शरीर की सभी सेल्स को लगातार ऑक्सीजन की सप्लाई मिलते रहना चाहिए। ये भी एक क्वेश्चन है आपका। शरीर की सभी कोशिकाओं को किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, लगातार कौन सी चीज़ उनको चाहिए? तो ऑक्सीजन चाहिए। पार्टिकुलरली विशेष रूप से देखा जाए तो इन द ब्रेन, ब्रेन की जो सेल्स हैं उनको तो लगातार ऑक्सीजन मिलना ही मिलना चाहिए। Brain cells live live only 4 to 5 minutes after the oxygen is cut off and death comes to the entire body. बता रहे कि अगर ब्रेन सेल्स जीवित रह सकते हैं केवल 4 से 5 मिनट अगर ऑक्सीजन की सप्लाई को कट कर दिया जाए, और 4-5 मिनट के बाद में फिर वो सेल्स डेड हो जाएंगे और आदमी की मृत्यु हो जाएगी। यानी केवल 4 से 5 मिनट ही बिना ऑक्सीजन के ब्रेन की सेल्स सर्वाइव कर सकती हैं। अगला देखिएगा, heart disease can result from damage to the heart muscles, the valves are the pacemaker. जो हार्ट की बीमारियां हैं वो किन कारणों से होती हैं? वो अगर, अ, डैमेज टू, अगर हार्ट की जो मसल्स हैं वो क्षतिग्रस्त हो जाएं, डैमेज्ड हो जाएं, तो हृदय में बीमारी हो जाती है। हृदय में जो वाल्व लगा हुआ है अगर वो डैमेज्ड हो जाए तो हृदय की बीमारी हो जाती है। अगर उसमें जो पेस मेकर एक पार्ट है हृदय का, अगर वो गड़बड़ हो जाए तो हृदय की बीमारी हो जाती है। ये तीन रीज़न हैं, ये damage of heart muscles, valves and pacemaker. If the muscle is damaged the heart is unable to pump properly. अगर हार्ट की मसल डैमेज हो जाती हैं तो हार्ट में दिक्कत क्या होती है कि ये प्रॉपरली ये पंपिंग नहीं कर पाता है, ये ठीक तरीके से पंप नहीं कर पाता है ब्लड को। If the valves are damaged, अगर वाल्व डैमेज्ड हो जाए तो blood can not flow normally, तो जो नॉर्मल तरीके से बॉडी में ब्लड फ्लो होता है उसमें <clears throat> दिक्कत आ जाती है। डॉक्टर जॉन गिब्बन जो कि अमेरिका के थे, उन्होंने एक मशीन बनाई 1953 में, देखिए ये सन पूछा गया है, that could take over the temporarily from the heart. जो टेम्प हार्ट को कुछ देर के लिए अगर हटाना हो तो उसके स्थान पर वो उनकी मशीन काम कर सकती थी। Surgeons had the chance, surgeons के पास ये मौका होता था टू रिपेयर आर रिप्लेस, कि वो हार्ट को चाहे रिपेयर कर दे या उसको रिप्लेस कर दे।
A defective heart. Many patients have had plastic valves, बहुत सारे पेशेंट होते हैं जिनके हार्ट में प्लास्टिक का वाल्व्स लगा होता है। Inserted in their hearts when their hearts were faulty. Many people are not being kept alive with tiny battery operated patient. बता रहे हैं भाई देखो कुदरती जो कुदरत का बनाया हुआ आपका ये है, अ, हार्ट, उसमें तो कोई बैटरी लगी नहीं है, लेकिन जो ये साइंटिस्ट ने बनाया था हार्ट, अ, 1953 में आर्टिफिशियल, उसमें बैटरी लगती थी। अब बैटरी कितनी देर तक चलेगी? महीना, दो महीना, चार महीना, उसके बाद बैटरी ख़त्म। अब आदमी पता लगा कि आदमी की डेथ हो जाए, तो वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं था। बस अगर हार्ट को रिपेयर करना है, उसमें कोई कमी है, उसको थोड़ा सा, अ, रिपेयर करना है, इन दैट केस वो काम आ सकता था, पूरी तरीके से सक्सेसफुल नहीं था। अब देखिए, अब मैंने आपको बताया कि भाई देखो passage हम लोग ऑलरेडी, अ, क्वेश्चन पढ़ चुके हैं। Passage बहुत सिंपल है, एकदम सिंपल मैं इसलिए लाया हूँ कि मैं ये बताना चाहूँ how to solve comprehension को सॉल्व करने का तरीका क्या है। First read question, after that you have to read the passage. If the supply of oxygen is cut off the brain cell survive. साफ साफ लिखा गया चार से पाँच मिनट ही ब्रेन की सेल सर्वाइव कर सकती हैं अगर ऑक्सीजन को रोक दिया जाए तो। तो चार से पाँच मिनट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हार्ट सेंड्स, हार्ट जो है भेजता है ऑक्सीजन से भरपूर ब्लड को पूरे शरीर में भेजता है, passage में दिया गया। वैसे भी नॉर्मली अगर आप बायो के थोड़ा बहुत जानकार हैं तो भैया ऑक्सीजन से भरपूर ब्लड को हार्ट पूरे शरीर में भेजता है, टू द एंटायर बॉडी, मतलब कि पूरे शरीर में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, डॉक्टर जॉन गिब्बन जो कि अमेरिका के थे, उन्होंने एक आर्टिफिशियल हार्ट बनाया था। कब? साफ साफ passage में दिया गया है उन्नीस सौ तिरपन में। अगला क्वेश्चन है कि हार्ट डिजीजेज अकर फ्रॉम, हार्ट की जो बीमारियां हैं वो होती हैं कैसे? तीन चीज़ें बताई गई हैं, उसका वॉल्व डैमेज्ड हो जाए, पेसमेकर डैमेज्ड हो जाए, या हार्ट की मसल्स डैमेज्ड हो जाएं। तीनों में से एक दिया है damage to the heart muscles. Next and last question है, all the body cells need a constant supply of. Body को या बॉडी के सारे सेल्स को किस चीज़ की लगातार जरूरत पड़ती है? भैया ऑक्सीजन। कोरोना में आप लोगों ने देखा होगा ऑक्सीजन कम हुआ, ऑक्सीजन रुका नहीं कि आदमी की डेथ, लाखों लाख आदमी केवल due to lack of oxygen मौत के शिकार हो गए थे। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन। इस प्रकार से आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। तो passage को ध्यान दीजिएगा, passage solve करना है तो भैया पहली बात तो पच्चीस तीस passage ले लीजिए, उसी को कम से कम चार चार पाँच पाँच छः छः बार पढ़िए, तब passage की या english की अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर डेवलप होगी। और जब आपको passage solve करना पड़े तो पहले क्वेश्चन पढ़ें आप, उसके बाद में फिर आप passage पढ़ें, फिर आप क्वेश्चन पर आएँ। ज़रूरत हो तो passage को दो बार पढ़ लें, थोड़ा सा अपनी स्पीड भी, पढ़ने की स्पीड भी आप थोड़ा तेज़ करें। ये सब तरीके हैं। कोई आपको समस्या हो, कोई जानकारी चाहिए आपको english से रिलेटेड, तो कमेंट बॉक्स में नीचे लिख दीजिएगा कि सर इस चीज़ की मुझे ज़रूरत है, इसको आप लेकर आइए, तो मैं लेकर आऊँगा आपके लिए फिर उसी तरीके के वीडियो। ठीक है भाई, फिर लेकर आऊँगा बहुत जल्दी ही कंप्रहेंशन मॉडरेट, फिर कॉम्प्रहेंशन उसके बाद में टफ, ये तो बहुत ईजीएस्ट वन था तब तक। लेकिन हाँ, आप शुरू से अंत तक देखिए और इसको चारों तरफ भेजिए बच्चों को, और जो भी आपकी नीड्स हो मुझे बताइए कमेंट में लिख करके। हम और हमारा Major Kalshi Classes हमेशा आपके लिए डेडिकेटेड था, है और रहेगा। सारे बच्चों को जय हिंद।